तो फिर नेस्ट अटेम्ट में सिख 450 मार्क्स आये थे फिर उसके अगले साल हम कोटा गए कोटा में पी डबलू जॉइन किया पी डबलू अच्छा था लेकिन सटिस्फेक्टरी रिजल्ट नहीं आया वहां भी 550 मार्क्स आये और उससे भी सेलेक्शन किसी भी कॉलेज में नह क्या एक किसान का बेटा डॉक्टर बन सकता है आज हम आपको एक ऐसी प्रेरनादायक कहानी सुनाने जा रहे हैं जो आपके दिल को छू जाएगी यह कहानी है बिहार के वैशाली जिले के छोटे से गाव बनखोभी के मुहमद नाजिश की जिन्होंने अपनी कड़ी महंत और अटूट संकल्प से साबित कर दिया कि मुश्किलें चाहे कितनी भी बड़ी क्यों नहों अगर इरादे मजबूत हों तो सफलता जरूर मिलती है बिहार के किसानों की आर्थिक स्थिती किसी से छुपी नहीं है। सफल बना दिया। सबस्के बाद में जो है जब मकतब में गिया उस्टे में पूसा में पढ़ रहा था वहां पर भी मतलब बहुत टाइलेंट था और उसके बाद में फिर यहां पर ग्यान सुरुबर में उसके डिमेशन हमने कराया। और बच्चे जो है मतलब भाई बच्चे को देखना पड़ता ना कि बच्चा मेरा कितना डिमलब कर रहा है हम घर में आते थे। देखते थे कि मेरा बच्चा बहुत अच्छा है और काफी आगे कर जा रहा है और इसे हम लोग का हिम्मत आगे कर बढ़ता गिया खुसी मिलता गिया और फिर इसकी मैट्टिक एकजाम हुई उसमे भी अच्छा नमर लाया फिर आयशी भी अच्छा निकाला बोला कि हम उन्होंने यहीं से पढ़ाई की और आगे की पढ़ाई के लिए राजस्थान के कोटा का रुख किया। आर्थिक स्थिती ठीक नहीं थी लेकिन उनके पिता ने हार नहीं मानी और नाजिश को कोटा भेज दिया। 2021 में नाजिश ने पहली बार नीट की परीक्षा दी लेकिन सफल नहीं हो पाए। फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी और दूसरी बार 2023 में फिर से नीट की परीक्षा दी लेकिन इस बार भी सफलता नहीं मिली। इसके बावजूर नाजिश ने अपने महंत को जारी रखा और आखिरकार तीसरी बार में नीट की परीक्षा में सफलता हासिल की इस सफलता के बाद उनके घर में खुशी की लहर दोड़ गई। किसान के बेटे ने अपनी महंत से डॉक्टर बनने का सपना साकार कर दिखाया। फिर उसके अगले साल हम कोटा गएं कोटा में पी डव्लू ज्वाइन किया अच्छा था लेकिन सैटिस्फाक्टर रिजल्ट नहीं आया वहां भी फाइफिप्टी मार्क्स आये और उससे सेलेक्शन किसी भी कॉलेज में नहीं हुआ ना ना एम्बीबियस हुआ ना बीरियस हुआ ना आयुर्वेद हुआ। तो इस साल फिर से एक बाड़ा और एक्जाम देने का सोचें वापस कोटा गएं। ना जिश बताते हैं कि उनकी इस सफलता के पीछे उनके माता-पिता का बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने कहा हमने अपनी पढ़ाई गाओ के ही प्राइवेट स्कूल ग्यान सरोवर से की मेरी मा और पापा ने हर कदम पर मेरा साथ दिया और किसी भी प्रकार की परिशानी को मेरी पढ़ाई के दौरान आने नहीं दिया। परिवार का हमेशा पापा का हमेशा एकोनोमिकली सपोर्ट रहा कभी भी कोई दिकत नहीं आया कि पैसे नहीं आफियासा है। जो भी रहा घर में लोगों ने कम खाया लेकिन पढ़ाने पर ज़्यादा फोकस दिया। मा ने एमोशनली कंप्लीट सपोर्ट दिया और एमोशनली सपोर्ट के साथ इस साल उन्हीं की दुआ है कि काफी अच्छे नमबरों से हम पास के। नाजिश की कहानी लाखों छात्रों के लिए एक प्रेरना है। उन्होंने साबित कर दिया कि अगर आप में जुनून और हिम्मत है तो कोई भी मुश्किल आपको रोक नहीं सकती। उनकी सफलता यह संदेश देती है कि महंत और संकल्प से कोई भी सपना साकार किया जा सकता है। तो दोस्तों, यह थी मुश्मद नाजिश की कहानी एक किसान के बेटे की जो अब डॉक्टर बनकर समाज की सेवा करने की इच्छा रखते हैं। लोकल 18 के लिए वैशाली से राजकुमार सिंग की रिपोर्ट